और सलमान खान ने भी बोला था कि आपकी फ्रेंड ने आपको बोला है कि आप वहाँ जाके ये चीज़ बोलो वगैरह, बट munawar ने ये चीज़ शो पे तो एक्सेप्ट किया ना कि मैं टू टाइमिंग कर रहा था, मैंने इन दोनों को धोखा दिया है। You know लोगों को बोल रहे थे मैं एक डिसीजन सुनाने वाला हूँ लेकिन थोड़ा टाइम लेके सुनाऊंगा। अगर वो वीकेंड का वार नहीं होता तो ayesha को प्रपोज कर देते शादी के लिए। एक्स गर्लफ्रेंड का बता रहे हो कि मैं उनसे परेशान हो गया हूँ, मेंटल हैं, ये हैं, वो हैं। मैं तो चाहूँगी एंड मुझे एक्चुअली अपने पॉडकास्ट पे ये चीज़ वापस से एक you know बुलाना है फॉर्मेट की।
हेलो, welcome to TellyMasala, मैं हूं फैजान और मेरे साथ में है इस वक्त तान्या, जिन्होंने किया है बिग बॉस के अंदर बहुत बड़ा खुलासा, यानी munawar और ayesha के प्यार का खुलासा। और आज वो कई सारे शॉकिंग रेवलेशन करने वाले हैं हमारे साथ में, यानी TellyMasala के साथ में बैठकर। सो बताइए तान्या, पहला गेस्ट इतना खतरनाक लेकर आए हो जो आप, इसके बारे में बताइए, लोग जानना चाहते हैं किस तरह से आपने प्लानिंग की और किस तरह से मतलब इस पॉडकास्ट की शुरुआत हुई।
ओके, सो पहले तो हाय एवरीबॉडी, और कोई प्लानिंग नहीं हुई थी। Uh, मुझे अपना पॉडकास्ट स्टार्ट करना ही था क्योंकि इसके पहले I was taking it online, but अब मैंने ये सोचा था कि let's do it on ground level. And uh, क्योंकि ayesha को मैं पहले से जानती थी तो फिर I approached हर, जैसे कि अभी हम ये कर रहे हैं एग्जैक्टली वही था, नथिंग एल्स। बस मैंने उनको अप्रोच किया, उन्होंने मुझे हाँ बोला, हम मिले, हमने पॉडकास्ट किया, बस ये चीज़ थी हमारी वहाँ पे।
ये बात तुमने तो कह दी कि मतलब यहाँ पे बस हो गई है, लेकिन इस बस ने ना बहुत कुछ कर दिया है। वो बिग बॉस के अंदर चली गई हैं, फिर कई सारी कंट्रोवर्सीज हो गई हैं, कई सारे उन्होंने एलिगेशंस लगा दिए। उस वक्त उन्होंने नाम रिवील नहीं किया था, उस वक्त उन्होंने नाम की रिवील, उन्होंने वो नहीं बोला था कि यार कि हाँ यार कौन बंदा है, क्या बंदा है। कुछ लोग श्योर हो गए थे, कुछ लोग नहीं हो गए थे कि हाँ यार कि ये बंदा वो है भी कि नहीं है। बट लेकिन पहला एपिसोड उन्हीं के साथ में क्यों?
या देखिए, हम जब मैंने ये स्टार्ट करने का सोचा था तो उस टाइम पे because it was on ground level और हमारे पास कुछ नहीं था उस टाइम पे, ठीक है, कोई कॉन्टैक्ट्स नहीं थे, कुछ भी नहीं थे। तो मैंने कम से कम 10 से 15 लोगों को मैसेज किया था और क्योंकि शायद मैं ayesha के इनबॉक्स में पहले से थी तो she replied पहले और एंड I felt comfortable उसके साथ भी क्योंकि I know हर पहले से, तो I was like ठीक है कर सकते हैं। तो एक्चुअली वो मेरा कंफर्ट जोन था और ऊपर से इनफैक्ट ये चीज़ काफ़ी टाइम भी ली। ayesha को मैंने अप्रोच किया था इन अगस्त और हमारा इंटरव्यू हुआ दिसंबर में, सो वो डिले हुए जा रहा था, हुए जा रहा था।
ओके, मतलब बिग बॉस के पहले?
हाँ <laughs> हाँ, बिग बॉस के पहले।
Yeah.
तो हाँ, मतलब मैंने उनको कांटेक्ट किया, उन्होंने हाँ बोला एंड I was like ठीक है, इससे बेटर स्टार्ट क्या है, क्योंकि उनकी पहले से ही एक अच्छी ऑडियंस सेट थी एंड I was there, ठीक है, रीच मिल रही थी, चल गया, that's it.
लेकिन इतना डिस्कस हो चुका है वो पॉडकास्ट के बारे में कि munawar ने बोला, इवन सलमान खान ने बोला कि भाई तुमने अपने एक दोस्त को इंटरव्यू दिया है और ऐसा कहा जा रहा है कि ये सब बहुत प्लान था। क्या ये प्लान था?
यार देखो, पॉडकास्ट करना था, ये प्लान था। पॉडकास्ट में क्वेश्चंस जो भी थे, इनफैक्ट ये भी चीज़ हुई थी कि I went to her and I was like these are the questions, she is like नहीं मत बताओ मुझे, लेट्स कीप इट नेचुरल। तो पॉडकास्ट प्लान था, गेस्ट प्लान था, लोकेशन प्लान था, please it was not at all scripted कि हम
लेकिन बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि वो स्क्रिप्टेड है, बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है।
आई नो, I don't know यार, आई आई अंडरस्टैंड कि ये चीज़ लगेगी। इनफैक्ट मैं भी अगर किसी थर्ड पार्टी का अगर पॉडकास्ट अगर ऐसे देखती तो मुझे भी ऐसा लगता प्लानिंग थी, बट ट्रस्ट मी, मैं मैंने ऐसी कोई प्लानिंग क्लॉटिंग कुछ भी नहीं की थी। It was pretty natural. और इनफैक्ट उस टाइम पे जब वो इस बारे में बात कर रही थी, हम उस चीज़ को गेस भी नहीं कर पाए। जैसे ही पॉडकास्ट शूट खत्म हुआ and then we were like is she talking about Munawar, तो वहाँ से फिर वो चीज़ शुरू हुई है। तो इसके पहले it was nothing planned, trust me.
लेकिन क्या वो पार्ट पहले इंटरव्यू से पहले डिस्कस हुआ था कि मतलब कि मैं इस तरह की बातें करना चाहती हूँ या कुछ शेयर करना चाहती हूँ?
नहीं, इनफैक्ट मैंने उनसे पूछा था कि मैंने कुछ टाइम पहले आपके you know account पे एक स्टोरी देखी थी किसी बंदे के बारे में, ऐसे ऐसे, आर you comfortable अगर मैं आपसे इस बारे में क्वेश्चन पूछूं? She is like it's your script, आपको जो करना है आप इसमें कर सकते हो। तो this was the entire चीज़। तो munawar के बारे में या फिर इन सब के बारे में इंटरव्यू से पहले डिस्कस नहीं हुआ था।
कभी मिल- मुला, मुलाकात हुई है आपकी कभी मुना, munawar के साथ?
नहीं यार, मिलना है मुझे। I actually want to meet him और मुझे पूछना है कैसे <laughs> कैसे कर लिया आपने इतना सब कुछ। नहीं, मेरी मुलाकात तो नहीं हुई है। इनफैक्ट ठीक है, जो भी चल रहा है इन लोगों का, I am not in anybody's team, but definitely मैं उनसे मिलना तो चाहूँगी। एंड मुझे एक्चुअली अपने पॉडकास्ट पे ये चीज़ वापस से एक you know बुलाना है फॉर्मेट की क्या ये चीज़ें हुई थी जो ayesha ने पिछले एपिसोड पे बोला था, तो उसका ऑब्वियसली एक uh, आगे वाला प्लेलिस्ट मुझे चाहिए ही, तो मिलना चाहूँगी, बट आज तक मिल नहीं पाई हूँ। सैड।
और क्या रिस्पॉन्स आपको मिला उस पॉडकास्ट के बाद की अगर मैं बात कहूँ, या लोगों ने आपको सपोर्ट किया या ट्रोल किया, क्या फीडबैक आपको मिला उसकी वजह से?
यार इस चीज़ की वजह से ना, एक तो I am very new to this, मेरा नया नया चालू हुआ और जब हमने पहले दिन अच्छे व्यूज़ जा रहे थे, हम तो बीस हज़ार के व्यूज़ में भी बहुत खुश थे क्योंकि हमारे एक्सपेक्टेशंस ही नहीं थे उतने। तो हमने जब व्यूज़ देखे तो we guys were celebrating. हमने तो टारगेट ट्वेंटी का ही रखा था, उसके बाद पचास होते गए वगैरह, लेकिन उसके साथ साथ ऑब्वियसली जैसी वो घर के अंदर गई और वो चीज़ बहुत ज़्यादा बाहर आई, क्योंकि उसके पहले तक एक क्वेश्चन मार्क था, एवरीबडी वाज आस्किंग कि क्या ये उसके बारे में बात कर रही हैं, तो उतना हेट नहीं आया था। एज सुन एज वो घर के अंदर गई और उसके बाद जो गंदी गंदी गालियाँ, जो ट्रोलिंग, मैंने बोला भाई मेरी क्या गलती है, सिंपल सी चीज़, मैटर उन दोनों का है।
अच्छा, ऐसा हुआ है?
बहुत गंदी गंदी गालियाँ
और किसके फैंडम की तरफ से?
ayesha को तो मिल ही रही हैं और ऑब्वियसली munawar के फैंस ही हैं जो हैं, तो बट मैं उनको यही कहना चाहती हूँ कि भाई मेरी कोई गलती नहीं है, कुछ स्क्रिप्टेड नहीं था मेरे साइड से, कुछ भी नहीं था, एंड इनफैक्ट उसके साइड से भी नहीं था ऑब्वियसली, तो uh, ऐसा कुछ भी नहीं था। एंड प्लीज़ इतनी गंदी गंदी गालियाँ मत दिया करो, मैंने जस्ट स्टार्ट किया है। और इनफैक्ट जब ये बात हुई थी बिग बॉस में भी, और सलमान खान ने भी बोला था कि आपकी फ्रेंड ने आपको बोला है कि आप वहाँ जाके ये चीज़ बोलो वगैरह, that actually impacted me a lot कि मतलब क्योंकि वो एक ऐसे स्टेट पे हैं जहाँ पे उन्होंने अपना करियर सेट कर लिया and he is a big man, है ना, वहाँ पे जितने लोग भी हैं they are you know somewhere. तो मुझे काफ़ी ऐसे बुरा भी लगा था क्योंकि I have just started it, है ना, तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल था क्योंकि मेरे आगे के जो लाइंड अप पॉडकास्ट हैं वो मेरे को ऐसे मैसेज कर रहे हैं कि आज मैंने आपके पॉडकास्ट के बारे में ऐसे ऐसे पढ़ा, ऐसे ऐसे सुना। I am like ये इम्पैक्ट तो करेगा ना यार बाकी वाले गेस्ट को, तो वो जो हेट वो सब कुछ मिल रहा है ना, तो जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि नेगेटिव पब्लिसिटी या फिर पॉजिटिव पब्लिसिटी, स्टार्ट में इट्स गुड, कुछ भी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन as I am a sensitive person मुझे फ़र्क पड़ता है। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप डायरेक्टली पूछ सकते हो, मैं आपको उसका रिप्लाई, मैं इनफैक्ट पता है हर कमेंट को जाके रिप्लाई दे रही हूँ कि भाई ऐसा नहीं है, बहन ऐसा नहीं है, मत बोलिए आप ऐसे। तो ये चीज़ चल रही है। बट हाँ, हेट तो बहुत मिला है, स्पेशली munawar के फैंस की तरफ से मिला है।
लेकिन इस तरह की बातें हो रही हैं, इस तरह के लोग कह रहे हैं कि वो जो आ, आपका जो पॉडकास्ट जो शुरू हुआ है वो सिर्फ यही बात रखने के लिए, सिर्फ इस इंटरव्यू के लिए, सिर्फ इस वजह से ही वो आपका पॉडकास्ट शुरू हुआ है। इस पर क्या कहना है आपका?
यार देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि
क्योंकि एक तो मतलब क्योंकि ayesha की प्रोफाइल की अगर बात करूँ तो प्रोफाइल उसकी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा तगड़ी थी पहले, फैन बेस थे यार उसके अच्छे खासे, उसकी एंगेजमेंट भी थी, मतलब लोग उसको मतलब व्यूज़, लाइक्स, कमेंट्स वगैरह जो सारी चीज़ें होती हैं इंटरनेट पे वो सब उन्हें मिलता था। और वो एकदम नए चैनल पर आ रही है, एकदम उस चैनल पर आ रही है जो मतलब चैनल का एकदम जो स्टार्ट है, और आना और फिर अपनी बात सिर्फ डायरेक्टली लोग कॉन्ट्रोवर्सी से भागते हैं। इवन मैंने भी कई सारे मैंने जो इंटरव्यूज़ करते करता हूँ, मैं जो सवाल जवाब किसी से मैं करता हूँ तो लोग मुझे कहते हैं भाई ये मत पूछना या ये पूछ लेना या इस तरह की चीज़ें होती हैं, और वो आई और पहले एपिसोड में आपके साथ में बैठी हैं, तो लोगों को वहाँ पे लगेगा ना कि यार कि वो स्क्रिप्टेड है।
I know यार लगेगा स्क्रिप्टेड है, बट अब जैसे हो गया, बस मतलब फ्लो में हो गया। मैंने उनको कांटेक्ट किया, वही सेम चीज़ ही है, मैंने उनको कांटेक्ट किया, उन्होंने हाँ बोला, वो आ गई और हमने पॉडकास्ट शूट कर लिया, that's it. और लेकिन इसके बाद जो लोगों को लग रहा है कि जस्ट न्यू पॉडकास्ट है और सडनली, तो क्योंकि हमारा फर्स्ट पॉडकास्ट था ऑन यूट्यूब चैनल, बट इसके पहले हम लोग इंस्टाग्राम पे इंस्टा लाइव करते थे, तो ये चीज़ कोविड से चलती आ रही है मेरी, ठीक है।
या या
तो हम उसको नॉर्मल बेसिस पे करते थे, बच्चे थे, टेंथ स्टैंडर्ड में मैंने शुरू किया था, हम कर रहे थे कर रहे थे। उसके बाद हमने अब सोचा था कि because I am pursuing B M M right now, तो हम इसको एक अलग लेवल पे लेके जाते हैं, तो वो स्टार्ट किया हमने। और ayesha के बाद एक भी अभी तक पॉडकास्ट इसलिए नहीं आया क्योंकि मे-, मेरे लिए वो चीज़ ना डाइजेस्ट करना थोड़ी मुश्किल हो गई, तो आई टुक अ ब्रेक कि भाई ये चल क्या रहा है, पहला था और ऊपर से इतना ये हो गया, हेट आ रहा है, कॉमेंट्स आ रहे हैं, ये सब आ रहे हैं। तो हमने फिर एक महीने का हमने फिर प्लान किया कि आगे के लाइंड अप पॉडकास्ट क्या है, और उस हिसाब से फिर वो प्लानिंग में अभी तक कुछ नहीं हो रहा है, but yes we are lined up. तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ ayesha के लिए बनाया गया था या फिर ayesha ने बनवाया था और भाई मुझे पैसे नहीं मिले। जो लोग बोल रहे हैं ना कि ayesha ने पैसे दे के इंटरव्यू कराया है, मैंने ना बहुत मुश्किल से अपने पापा को मनाया था, मुझे चार हज़ार रुपये मिले इंटरव्यू के लिए, और चार हज़ार में मैंने पूरा इंटरव्यू ऐसे किया है, तो मुझे कोई पैसे नहीं मिले और कुछ भी फिक्स नहीं था।
या अच्छा।
और आगे भी आप पॉडकास्ट देखोगे, ऐसा नहीं है कि नहीं है, तो please it was not at all a new channel created only for Ayesha, नहीं।
लेकिन अब जो उनका बिहेवियर जो चल रहा है घर के अंदर, जो जाने के बाद में जिस एनर्जी के साथ में वो घर के अंदर गई, और फिर अब जो उनका जो मतलब जो रवैया है जो घर में रहने का, इवन इस बार तो काफ़ी वैशिंग भी करी जो सलमान खान ने जो कहा है जो कि भाई तुम्हें अगर मैटर निपटाना था तो तुम घर घर के बाहर करती, घर के अंदर ही क्यों, और कई सारी चीज़ें बोली गई हैं इस बार, वो देखने के बाद में आपका क्या रिएक्शन था?
यार देखो, मैं ना, मुझे पॉडकास्ट के बाद ये पता था कि फेम मिलने वाला है, अच्छा मिलने वाला है, क्योंकि कंट्रोवर्सी बाहर आ रही थी, बट मुझे ये कोई भी आइडिया नहीं था कि वो बिग बॉस में जाने वाली थी। तो भाई मतलब I was shocked जब मैंने पहली बार उसका प्रोमो देखा, और क्योंकि फिर मेरी उसके बाद उनसे बात नहीं हुई ज़्यादा, मतलब एक बार वीडियो अपलोड हो गया, we were congratulating each other, that's it. और उसके बाद all of the sudden messages मतलब सब बंद हो गए हमारे। और उसके कुछ दिन बाद हम देख रहे हैं कि प्रोमो आ गया है कि ayesha अंदर जा मुझे नहीं पता था बिल्कुल भी, और अगर पता होता तो और अच्छे से एडवर्टाइजमेंट करते यार, हम भी पॉडकास्ट की, मतलब अच्छा जाता।
उसके बारे में नहीं पता था आपको?
बट, uh, मैंने भी देखा वो जिस एनर्जी के साथ अंदर गई थी, एंड, uh, आई तो थॉट भाई लग गई munawar की वाट, जिस तरीके से उन लोगों ने लिखा था कि munawar की वाट लगाने ayesha अंदर आ रही हैं। तो, uh, यार देखो ना, मुझे ना थोड़ा सा पहले से ही पता था क्योंकि she is a calm person, वो लड़ाई झगड़ा नहीं कर पाती, मतलब सेंसिटिव पर्सन है, चिल्ला विल्ला देंगे एक दो बार, जहाँ तक मैं थोड़ा बहुत उनको जानती हूँ। बट, uh, मैं जब देखा मुझे भी चीज़ आइडिया थी कि ये एनर्जी इतनी हाई लेवल एरोगेंस उनका, मतलब एरोगेंस नहीं एंगर टिक नहीं पाएगा।
अभिषेक ने जब उनसे एक सवाल पूछा था, अगर आपने वो वाला एक एपिसोड देखा हुआ है, वहाँ पे क्लियरली बोला हुआ है जहाँ पे कि यार कमिटमेंट कोई थी ही नहीं वहाँ पे।
हम्म, हम्म, हम्म। I know commitment नहीं है, I don't, मतलब मैं इस जनरेशन की हूँ, लेकिन I don't believe in this कि अगर आप किसी को I love you बोल रहे हो, आप एक महीने किसी के साथ साथ में रह रहे हो और आप अपना सब कुछ बता रहे हो उनको, अपनी एक्स गर्लफ्रेंड का बता रहे हो कि मैं उनसे परेशान हो गया हूँ, मेंटल हैं, ये हैं, वो हैं, जो भी उन्होंने कहा है, not my words. तो, अ, मुझे ऐसा लगता है कि लड़की के अंदर, मतलब लड़के के भी अंदर यार फीलिंग्स आएंगी और वो एक म्यूचुअल कंसेंट मिल जाता है उसके बाद। बट ऑब्वियसली ये एक बहुत अच्छा तरीका है बाहर निकलने का कि मैंने कोई कमिटमेंट नहीं दी थी। बट munawar ने ये चीज़ शो पे तो एक्सेप्ट किया ना कि मैं टू टाइमिंग कर रहा था, मैंने इन दोनों को धोखा दिया है, ये
नहीं, उसने धोखा वर्ड यूज नहीं करा है, उसने ये बोला है कि मैं बात कर रहा था,
बात कर रहा था एंड उन्होंने ये चीज़ बोली कि हाँ ayesha मैंने आपके साथ गलत किया and I am sorry for that. तो उनको नेशनल टेलीविजन पे अपॉलोजी तो मिल ही गई, बट क्योंकि वो बहुत ज़्यादा शांत हो गया था matter all of the sudden, तो I think वो वीकेंड का बार प्लान किया गया।
क्योंकि, क्योंकि वो जिस तरह से मैंने अभी आपसे बोला कि मतलब कि वो घर के अंदर गई कि भाई मैं जाऊंगी और कुछ ऐसे करूंगी और कई तुम्हें एक्सपोज कर दूंगी munawar और कई तरह की चीज़ें कर दूंगी। फिर धीरे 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 वो munawar के मतलब करीब बैठने लगी और मतलब फिर अभी जो जिस तरीके से बातें हुई कि मतलब प्यार मोहब्बत तक बातें होने लगी। फिर एक कुछ बातें हुई वहाँ पे <clears throat> कि अब साथ में बैठने की, बाहर रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने की, जहाँ पे दोनों क्लोज आ गए, मतलब हाँ, मतलब एक मतलब उस तरीके की बातें वहाँ तक बातें पहुँच गई।
समथिंग शादी का हो रहा था ना,
तो ये सब थोड़ा शॉकिंग नहीं लगा आपको
ऑब्वियसली यार लगा कि मतलब कोई किसी
यार कि एक बंदी यार ये बाहर इतनी बातें कर रही है, इतना कुछ बोल रहा है, लेकिन अंदर जाने के बाद में इसका रवैया कुछ और है।
यार देखो मैं ये कह सकती हूँ कि ठीक है वो चीज़ तो ऑब्वियसली हर बंदे को लग रहा है, मेरे को भी लग रही है कि ऑल ऑफ the sudden ऐसे चेंज क्यों हो गया। बट दूसरा एज अ लड़की के पर्सपेक्टिव मुझे ऐसा लगता है कि जब आप किसी से प्यार करते हो ना और आप अंदर जा रहे हो और वो आपसे मीठी मीठी बातें कर रहा है तो पिघल जाते हैं लोग। जब लड़के पिघल सकते हैं तो लड़कियां क्यों नहीं पिघल सकती। और स्पेशली ayesha ने बोला है कि वो इस रिलेशनशिप में ज़्यादा इन्वॉल्व थी, जो भी था उनका, वो उनका जो, अ, इमोशनल इन्वेस्टमेंट था, जो भी था इन्वेस्टमेंट उनका ज़्यादा था उसमें। तो ठीक है पिघलने की बात अलग है, बट ayesha ने एक टाइम पे you know ये भी बोल दिया कि नहीं भाई हमसे तो नहीं होगा, बट, uh, ठीक है जो भी है, I know बहुत अजीब लग रहा है देखने में, मुझे भी लग रहा है, बट, uh,
कि भाई सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा उनको डिफेंड करते हुए नजर आते हैं, उसके ऊपर क्या कहना है आप?
भाई हैं भाई, करेंगे। <laughs> मतलब किसी का भी भाई होगा। एंड इनफैक्ट मैंने भी उनका जब कमेंट लिस्ट पढ़ा, जब वो you know कुछ क्वेश्चंस लिखे थे उन्होंने ayesha के लिए, लोग उनके भी कमेंट लिस्ट में इतनी हेट फैला रहे थे, इतनी हेट फैला रहे थे। I was like क्यों कर रहे हैं यार। तो ऑब्वियसली घर की फैमिली है तो डिफेंड तो करेगी, जब फैंस डिफेंड कर सकते हैं तो भाई क्यों नहीं कर सकता। तो
लेकिन आपको ऐसा लगता है कि जो ayesha अभी तक जैसी बिग बॉस के अंदर दिख रही है वो रि-, उनकी एक रियल पर्सनैलिटी नजर आ रही है, या सिर्फ वो एक गेम खेल रही हैं, वो भी एक फीडबैक के ऊपर खेल रही हैं?
यार देखो, गेम सब खेल रहे हैं बिग बॉस के अंदर, ठीक है, बट ayesha का you know वो जो, जो बहुत ज़्यादा फेमस हुआ है उनका मॉर्निंग डांस एंड ऑल, वो मैंने उनको रील्स पे भी करते हुए देखा है। तो for me it's the same thing, बस वो वहाँ पे प्लेटफॉर्म दूसरा है, यहाँ पे प्लेटफॉर्म दूसरा था। दूसरा वो जो उनकी नज़ाकत है, जो उनका you know वो सब है, वो उनका पहले से था, चाहे वो जूनियर कॉलेज में ही क्यों ना, ठीक है। वो अगर कोई डांस भी करती थी तो उनका वो एक अलग ही you know expressions वगैरह, वो एक्टर उनके अंदर बचपन से था समझो आप। तो, अ, ऑब्वियसली मतलब उनका जितना भी बिहेवियर मैं यहाँ पे देख रही हूँ, बट थोड़ा बहुत बंदा थोड़ा अलग हो जाता है अंदर जाने के बाद, क्योंकि उसको सोचना पड़ता है सौ कैमरास के बीच में क्या बोलना है, तो वो थोड़ा सा स्लाइट चेंज है, but almost she is same.
कई बार कोड वर्ड्स को लेकर जो बातें होती हैं, कुछ एस एन ए और भी कई सारे ऐसे जो वर्ड्स हैं, फिर से munawar कहते हैं कि जे, तो क्या कहेंगी उसके बारे में, कुछ आपको कुछ आइडिया है कि किसके बारे में बातें होती हैं?
तो बेसिकली, बेसिकली तो लड़कियों के बारे में ही बातें होती हैं कि munawar की बाहर कितनी क्या थी, मतलब ये तो munawar ने मतलब खुद भी बोल रहा है कि आप उस लड़की के बारे में बात कर रहे हो, are we on the same page, A से नाम स्टार्ट होता है, जे से नाम स्टार्ट होता है, तो ऑब्वियसली कोई भी सामने से देखेगा तो यही बोलेगा भाई कितनी लड़कियां हैं इसके लाइफ में, मतलब क्यों हैं इतनी लड़कियां और लड़कियां ही क्यों हैं उनके साथ। तो वही है, एक तो शायद ये लोग ए से किसी लड़की का नाम ले रहे थे, डिम्पल्स जिसको आते हैं एंड ऑल, तो they are talking about girls basically. तो
वहाँ पे, आ, वहाँ पे जे वर्ड का यूज़ हुआ था,
J word I don't know the name, but, uh, क्योंकि ayesha ने भी कहा था कि सिर्फ मेरे साथ ही नहीं आपने चीट किया है, there are other women also involve, तो अदर विमेन में भी बहुत सारी लड़कियां।
तो कोई आपको कुछ किसी के बारे में पता है जिसके बारे में आप बताना चाहें कि हाँ भाई ये भी इन्वॉल्व हैं?
नहीं यार सच मुझे ऐसा कुछ नहीं पता है। और लेकिन नाजिला और ayesha के बीच में बहुत सारे चैट्स वगैरह एक्सचेंज हुए थे और इन लोगों का काफ़ी ब्रॉड छः छः सात सात घंटे का टॉक हुआ हुआ है कॉल पे। तो ऑब्वियसली वो लोग एक दूसरे से अगर चैट्स एक्सचेंज कर रहे हैं और नाजिला उनकी गर्लफ्रेंड थी तो चैट्स तो पढ़ती ही होंगी, क्योंकि ayesha का चैट उन्होंने पढ़ा ही था, तो बहुत सारी लड़कियों के नाम आए ही होंगे एंड ऑब्वियसली इन्फ्लुएंसर्स ही होंगी सबके सब। तो ढूंढिए जे कौन है, ए कौन है, सी कौन है, सब वोकेबलरी खेल रहे हैं वहाँ पे। No idea, I don't have any idea वहाँ पे कौन सी लड़की है। <laughs>
बट लेकिन लगता है कि और हो सकती हैं।
ऑब्वियसली मैं तो श्योर हूँ है जो इस तरीके से जो मुद्दे बनाए जा रहे हैं इस चीज़ के ऊपर, और munawar का इस चीज़ के ऊपर जो रिएक्शन है ना, it's very एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड कि ये क्या होता है। मतलब अगर यही चीज़ अगर कोई लड़की, मतलब अभी मैंने कल के एपिसोड में देखा, Mannara was calling Ayesha cheap, she said this word cheap, क्योंकि ayesha ने ऐसे बंदे से प्यार किया जिसकी एक बीवी थी, एक बच्चा था।
और यही चीज़ जब munawar कर रहे हैं तो पीपल उस पर ऑब्जेक्ट क्यों नहीं कर रहे हैं? उनके जो फैंस हैं, I really respect you all a lot, but अगर आपका जो आइडल है, अगर वो चीज़ कोई गलत कर रहा है तो आप उस चीज़ के ऊपर बोल सकते हो, आप सजेशंस दे सकते हो। एंड I am sure और भी लड़कियां हैं और ये चीज़ उन्होंने खुद एक्सेप्ट की है।
जिस तरह से आपने बताया कि मनारा ने उन्हें कुछ बोला, लेकिन मनारा और munawar का जो रिलेशनशिप जो है लव एंड हेट का, पहले दोस्ती थी फिर दुश्मनी हो गई और अब उस लेवल पे चीज़ें हो गई हैं यार कि मतलब कि लोग एक दोनों को मतलब देखना पसंद नहीं कर रहे हैं। वो munawar ने कई बार ये बात बोली है, गेट ओवर मी।
हाँ, get over me, this is a big statement to give. और जब ये लोग मेंटल हेल्थ की इतनी बात करते हैं अंदर, तो I think so ये स्टेटमेंट किसी को भी देना is not right, क्योंकि अगर जो you know जो दर्शक है उनको जो चीज़ दिख भी नहीं रही होगी ना, because of your this statement get over me, तो लोग सोचेंगे दोस्ती था कि प्यार था, he is asking her to get over me, तो that's wrong. और दूसरा, मनारा मुझे बहुत छुपी रुस्तम लगती हैं, ट्रस्ट मी, क्योंकि उनका मैंने कुछ रील्स भी देखे हैं, क्लिप्स, डेविलिश स्माइल, ये वो ये वो, but she is a good entertainer, entertainment बहुत अच्छी है उनकी। बट जिस तरीके से ईशा और मनारा you know बात करते हैं, सब कुछ स्क्रिप्टेड तैयार करते हैं कि चलो चलो बाहर जाके देखते हैं, नहीं लाइक नहीं मुझे अंदर घुटन हो रही थी, ये हो रही थी, तो ये बहुत नौटंकी चलती है दोनों की। तो I don't, they guys are playing game पूरा। तो मनारा का जो भी था ये लव हेट वाला, I think she would be hurt obviously.
No, मेरा लेकिन बहुत सारे लोगों की तरफ से ये सवाल मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि उनका ये कहना है कि मतलब यार कि अगर इसको अपनी बात बंदी को कहनी थी तो एक एपिसोड में जाके या गेस्ट अपीयरेंस तो देख कर या वहाँ पे जिस तरह से होते हैं मतलब यार कि एक अपनी बात कहना, लोग आते हैं गेस्ट, एक कन्फ्रंट होती हैं कई सारी चीज़ें। इवन अभी विकी और अंकिता की मम्मी गई थी, उन्होंने अपनी बात रखी थी। इवन इससे पहले सीजन्स में भी कई बार ऐसा हुआ है कि फैमिली गई है या बाहर के लोग गए, उनको कुछ प्रॉब्लम हुई है तो डिस्कस करते हैं जाके, इनको भी जाना चाहिए था और उस तरह से बात अपनी रखनी चाहिए तो वो ज़्यादा रियल लगती। आपको लगता है ऐसा?
यार देखो, अब ना हम इसमें हमें ये चीज़ लग
क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि सिर्फ ये जो भी हो रहा है सब कुछ फेम के लिए हो रहा है। एक बिग बॉस जाने की बात जो हो चुकी है, मतलब कि यार कि तुम भी बिग बॉस जाना चाहते थे और बोला गया था कि हम दोनों साथ में बिग बॉस करेंगे, ये सब फिक्स्ड है, बहुत सारे लोगों को लगता है सब।
या देखो मेकर्स का क्या प्लान है वो तो मुझे नहीं पता, बट बहुत पहुंचे हुए लोग हैं। और अब अगर ayesha, अगर उनको, अगर जैसे लोग कह रहे हैं कि ayesha ने उनको अप्रोच किया, सबके दरवाजे ठकठका रही थी, सब कुछ कर रही थी, डिसीजन तो मेकर्स का था ना। अगर मेकर्स उनको बोलते कि आप गेस्ट की तरह जाओ तो वो गेस्ट की तरह जाती हैं, अगर मेकर्स उनको बोलते हैं आप ऐसे जाओ तो वो ऐसे गई हैं। तो I think इसमें पूरा जो डिसीजन मेकिंग है that is the makers, क्योंकि आप कितना भी कुछ
नहीं, लेकिन लेकिन चॉइस होती है यार, ऐसा थोड़ी ना होता है कि तुम्हें शो में आना ही पड़ेगा।
यार अब
इवन इवन जिस तरह से लास्ट वीकेंड के बार पे सलमान खान ने बोला कि भाई उन्होंने शो नाजिला को भी ऑफर किया था और नाजिला ने बोला कि मैं शो में नहीं जाऊंगी।
ओके
और munawar का ये कहना है कि यार कि munawar ने घर के अंदर कई सारी चीज़, कई बार ये बात बोली है कि यार कि बाहर कोई ऐसा है जो शायद शो के लिए सारी चीज़ें नहीं करेगा।
अब देखो, बोलने के लिए तो सब लोग कर रहे हैं, लेकिन I feel कि पर्सनैलिटी सबकी अलग अलग होती है। नाजिला, जैसे कि हम सबको पता है, लोगों ने उनके बारे में बताया कि बहुत सेंसिटिव पर्सन है, she is an introvert type of person, और ayesha एक्सट्रोवर्ट है। She is also sensitive but वो एक्सट्रोवर्ट है। और अपने नाजिला को तो वो बहुत अच्छे से एडमायर कर ही रहे थे ना नेशनल टेलीविजन में। धोखा कौन खा रहा था अकॉर्डिंग टू their thing, धोखा तो ayesha को मिल रहा था। तो ayesha अगर वहाँ पे आके अगर उन्होंने ये चीज़ की है तो मुझे ये नहीं पता कि उनको गेस्ट ऑफर किया या फिर ये ऑफर किया वो ऑफर किया, बट I feel अगर कोई भी अगर और होता तो वो यही डिसीजन लेता कि ठीक है I you know continue this as a you know member there. तो मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं लगती। जैसे उन्होंने भी बोला बाकी वहाँ पे लोग रोटी तोड़ने तो बैठे नहीं हैं, सब काम करने आए हैं, और जिस इंडस्ट्री में लोग हैं चीज़ें शायद चलती होंगी, मुझे नहीं पता।
लेकिन ऐसा नहीं लगता आपको कि थोड़ा ayesha के आने के बाद में थोड़ा munawar का जो गेम जो है थोड़ा हिलसा गया है?
ऑब्वियसली, मतलब <laughs> ओके हाँ, मुझे ऐसा लगता है क्योंकि उन उनके ऊपर I think responsibility आ गई थी कि मुझे अपना वो जो पर्सनालिटी है, जो अगर किसी के ऊपर भी एलिगेशंस लगेंगे, चाहे लड़के के ऊपर लगे चाहे लड़की के ऊपर लगे, तो अगर मेरे ऊपर लगे हैं तो मुझे उसको क्लियर भी करना है, चाहे सही हो चाहे गलत हो, कुछ भी हो, बंदा क्लियर करता है। तो वही एक हफ्ते वो पहले सोच रहे होंगे सोफे पे बैठ के, और उसके बाद फिर जब उन्होंने खेलना शुरू किया तो ऑब्वियसली हिलेगा ही, क्योंकि जब वो आई तो एक सॉफ्ट कॉर्नर दोनों का होगा भी कि दोनों बैठ के बात करना चाहते होंगे, क्योंकि स्टार्टिंग ऑफ the days में लोग एक दूसरे से बात कर ही नहीं रहे थे ये दोनों, मतलब सिर्फ चिल्लम चिल्ली हो रही थी जो भी हो रही थी। तो ऑब्वियसली एक नए मेंबर एंटर होने से जब पूरी घर हिल गया तो गेम तो चेंज होगा लोगों का।
ओके, Podcast के बाद में क्या बातें हुई कुछ इसके या कि मतलब munawar से रिलेटेड कुछ बातें हुई थी? आपने उनसे पूछा कि बंदा कौन है कौन नहीं है या कैसे, या कुछ ये तो पूछा तो होगा यार कि मतलब कि ऑफ कैमरा की बातें मैं कर रहा हूँ, उस वक्त क्या बातें हुई?
Podcast के जस्ट बाद मैंने उनसे पूछा था कि आप किसके बारे में बात कर रहे थे, तो she is like guess करो। तो मतलब जैसे कि वहाँ पे है कि am I dropping too many hints. तो मैंने उसके बाद भी पूछा, और इनफैक्ट मैंने एक बार चैट में you know जब हम मैंने उनको वो भेजा था तो मैंने इनडायरेक्टली भी पूछने की कोशिश की थी कि you know मैंने ऐसे कुछ लिखा था कि I think now everybody will target Munawar, तो एटलीस्ट अगर उनका हाँ आता ना आता तो मुझे पता हो जाता कि बंदा कौन है, बट उसके ऊपर भी उनका कोई कमेंट नहीं था, तो मुझे उनके साइड से नहीं पता चला। जब तक मैंने वो प्रोमो नहीं देखा तब तक मुझे उनके साइड से कुछ भी नहीं पता चला।
ओके, क्या लगता है कि नाजिला को दोबारा munawar के पास में जाना चाहिए या दोनों को मूव ऑन, मतलब क्या ब्रेकअप कर लेना चाहिए? अभी किसको किसके पास में जाना चाहिए, क्योंकि बहुत मैसी सा हो गया है ये सब।
देखो, munawar को अंदर ऐसे बैठ के लग रहा है कि वो ayesha से थोड़ा दूर जा रहे हैं तो बाहर उनके चांसेस बढ़ जाएंगे, बट हाँ, बट नाजिला का जैसे हमने लाइव देखा था तो she clearly said कि मुझे उस बंदे की शक्ल नहीं देखनी है बिल्कुल भी।
नाजिला के साथ।
तो मुझे नहीं लगता कि एज अ गर्ल, मुझे पता है नाजिला उनको भाव भी नहीं देने वाली है, ना ही उनसे मिलने वाली है, बट uh, अगर उन्होंने फिर शायरिया वायरिया मार दी, वो पिघल गई तो वो अलग चीज़ है। बंदे का चाम तो बहुत अच्छा है, तो अगर उनका चाम चल गया तो अच्छी बात है, बट uh, मुझे तो ये लगता है I am confirm कि उनका ayesha के साथ तो बाहर कुछ भी नहीं चलने वाला है, बिल्कुल भी नहीं। और नाजिला के साथ भी जिस तरीके से नाजिला ने बोला I don't think so चलने वाला है, तो I don't think so किसी
वैसे आप क्या सजेस्ट करती हैं कि ayesha को उनके टच में रहना चाहिए बाहर आने के बाद में?
बिल्कुल नहीं, मतलब इतने मतलब ओके, अ, बिल्कुल नहीं, क्योंकि दोनों की जमती नहीं है और दोनों के, अ, बॉन्ड्स अच्छे नहीं हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि जिस, जिस चीज़ पे इतना हेट मिल चुका है तो उस चीज़ को थोड़ा दूर कर दो तो ज़्यादा अच्छा है दोनों के करियर वाइज, क्योंकि एक ही चीज़ में रिवॉल्व करते रहना करते रहना कोई समझदारी की चीज़ नहीं है। तो I think दोनों को अलग हो जाना चाहिए।
नाजिला तक पहुंचने का ट्राई नहीं किया आपने? बात हुई कुछ?
किया प्लीज़ नाजिला मुझसे मिलिए और, अ, हम प्लीज़ करते हैं इस बारे में बात। तो मैं बहुत अच्छी लड़की हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने कोई कंट्रोवर्सी नहीं उठाई है। तो मैंने ट्राई किया, बट I think वो बहुत ज़्यादा शांत है इस टाइम पे इस चीज़ को लेके। एंड I, I know कि उनके लिए काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होगा ये चीज़, क्योंकि आपका नाम इतनी बार लिया जा रहा है। मेरा तो सिर्फ दो तीन बार नाम लिया है बिग बॉस में, तो मैं तो गई थी, I was like Salman Khan ने मेरे बारे में ऐसे कैसे बोला हुआ है, ऐसे कैसे बोल सकते हैं। तो फिर मैंने बाद में सोचा क्वेश्चन मार्क था ना आगे, तो ये चीज़ चलती है। तो I think Nazila बहुत ज़्यादा हर्ट है, ऑब्वियसली किसी के लिए भी डिफिकल्ट होगी ये चीज़। तो, अ, उन्होंने कोई रिप्लाई नहीं किया मुझे, सैड।
लेकिन कई बार दोस्त नाम से पहचानी गई हो, दोस्त नाम से आपका नाम वहां पे रिवील हुआ है।
हाँ यार, अ,
दोस्त हो वैसे आप दोनों,
यार दोस्त का डेफिनेशन डिपेंड करता है कि, अ, अब जैसे कि अब क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फेमस हो सक हो चुकी हैं तो मैं ऐसे अकड़ से बोल सकती हूँ हाँ मैं ayesha की फ्रेंड हूँ, बट पॉडकास्ट तक, इनफैक्ट जूनियर कॉलेज में भी जैसे मैंने कहा हम एक दूसरे दूर दूर से फ्रेंड थे, मतलब वो मेरी सीनियर थी तो हम ऐसे you know anchoring के टाइम पे मिलते थे, कोई फेस्ट के टाइम पे मिलते थे, और, अ, मैं उनसे you know suggestions लेते रहती थी कि मुझे कैसे काम करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए।
मतलब काफ़ी दूर दूर वाली दोस्ती है।
जैसे कि, अ, मैंने एक बार उनसे पूछा था कि एक्टिंग लाइन में you know कैसे काम चलता है, कैसे क्या नहीं चलता है, तो बीच बीच में हमारा चलता था। वो मुझे हमेशा कंसोल करती थी कि कोई बात नहीं, क्योंकि इसके पहले भी मतलब लाइफ में काफ़ी चीज़ें होती है, तो मैं उनसे सजेशंस लेती थी। She used to console me कि ठीक है सब ठीक चलेगा वगैरह, and she is a sweet person यार, ऑनेस्टली ऐसा मतलब ऐसा सच नहीं है, but, uh, I really admire her. And, uh, in fact podcast के टाइम पे भी मेरा पहला पॉडकास्ट था, I remember podcast लेने से पहले I was shivering, मुझसे नहीं हो रहा था। Then she was like Tanya relax, it's fine, take your time, पानी पियो, हम करते हैं आराम से। तो she is a nice person and उस हिसाब से if you are saying हाँ हम फ्रेंड्स हैं, और, uh, I hope ये फ्रेंडशिप आगे भी चले, अगर इसमें कुछ कंट्रोवर्सी ना निकले तो <laughs> बच जाऊंगी मैं। हाँ।
वेल, इंटरव्यू का आपने तो आप खुलासा कर ही दिया कि भाई क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था। जाते जाते जो भी कहना चाहें आप, आ, ayesha के दर्शकों से, ayesha के फैंस से।
अ, ayesha के फ़ैन से तो सपोर्ट मिल ही रहा है, बट मैं munawar के फ़ैन से बात करना चाहूँगी। I know आप लोग, अ, किसी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और आप मुझे नहीं जानते, बट ये जो पॉडकास्ट हुई है, जिस तरीके से आप हेट दे रहे हैं, मेरी बहुत मेहनत लगी है भाई, बहनों दोनों को बोल रही हूँ, मेरी बहुत मेहनत लगी है और, अ, कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं था। अगर स्क्रिप्टेड होता तो मैं डंके की चोट पे आके बोल देती कि भाई स्क्रिप्टेड है, क्योंकि उसके बाद भी फेम तो मुझे ही मिलना था, मैं तो बोल देती, बट अब नहीं है तो मैं क्या करूँ। तो जो भी है, जैसे कि हम अभी इंटरव्यू कर रहे हैं, ये मुझसे सवाल पूछ रहे हैं, मुझे सवाल नहीं पता है, वैसे ही उनको सवाल नहीं पता थे। मैंने सिर्फ सवाल पूछा क्योंकि मैंने स्टोरी देखी थी, तो उसके बाद उनका जवाब आया, तो इसमें मैं गलत कैसे हूँ? तो प्लीज़ आप मुझे हेट देना बंद करें। और, अ, मैं आप सबसे बहुत प्यार करती हूँ, मैं सबके कमेंट्स देखती हूँ और मैं रिप्लाई भी करती हूँ। तो, Thank you so much, but please hate मत दो, I am not liking it.
तो मतलब कोई भी डाउट है तो सीधे इन्हें डीएम कर दो इंस्टाग्राम पर।
हाँ कर दो, मेरा नंबर भी दिया हुआ है इंस्टाग्राम पे, फोन करके गालियाँ भी दे दो, चलेगा मुझे, बट डायरेक्ट करो, ऐसे हेट मत।
फ़ोन नंबर भी डाल रखा है तुमने?
हाँ, इंस्टाग्राम पे है मेरा नंबर।
बस आज बहुत सारे फ़ोन आने वाले हैं तुम्हारे पास में।
<laughs> ठीक है, <laughs> कि मैं अटेंड करूँगी।
ओके, थैंक यू तान्या, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके एंड आई होप दर्शकों को उनके जवाब मिल गए हो इस इंटरव्यू के दौरान।
Thank you so much. यस, और कुछ भी और क्वेश्चंस हैं, DM me, call me any time.
Thank you Tanya.